दोस्तों, अगर आपकी बोट स्टॉर्म जो स्मार्ट वॉच है वो आपके फ़ोन से कनेक्ट नहीं हो रही है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सही करेंगे ताकि आपकी वॉच जो है वो आपके फ़ोन से कनेक्ट हो जाए। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आप अपनी वॉच ही ले लीजिए और, और वॉच में क्या करना है आपको, आप यहाँ पर चले जाइएगा सेटिंग्स में, नीचे की ओर स्क्रॉल करिए, सेटिंग वाले आइकन पे क्लिक करिए तो आप सेटिंग्स में पहुँच जाएँगे। यहाँ पर आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है तो आपको एक रीसेट का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पे क्लिक करिए। यहाँ पे दिखा रहा है resetting will erase all your data, okay. तो अगर यहाँ पे जैसे कोई भी कॉल हिस्ट्री होगी या फिर नोटिफिकेशन वगैरह पड़ी होंगी तो वो सब आपका मतलब डाटा डिलीट हो जाएगा, ओके। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे टिक पे क्लिक करना है। टिक पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपकी वॉच रीसेट हो जाएगी, ओके। और उसके बाद आपको अपने फोन में जो है ऐप खोल करके अपना चेक करना है आपकी कनेक्ट हो रही है कि नहीं। बाई चांस अगर आपकी फिर भी नहीं कनेक्ट होती है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको प्ले स्टोर में जाना है और प्ले स्टोर में जाने के बाद यहां पर सर्च करिए बोट वियरेबल्स, ओके। और यहां पर आप देख लीजिएगा कि अपडेट तो नहीं आया है। अगर ऐप का अपडेट आया है तो आप इसको अपडेट कर लीजिएगा, उसके बाद आप ट्राई करिएगा। बट अगर अपडेट करने के बाद भी नहीं हो रहा है या फिर अपडेट आया ही नहीं है तो आप क्या करेंगे, आप सिंपली बोट वियरेबल्स ऐप पर टैप करिए, ऐप इन्फो पे क्लिक करिए। ऐप इन्फो पे क्लिक करने के बाद क्लियर ऑल डाटा पे क्लिक करके यहाँ पे ओके कर दीजिए, ओके। उसके बाद जब आप अपना बोट वियरेबल्स ऐप खोलेंगे तो आपकी वॉच कनेक्ट हो जाएगी। हम आपको करके दिखा देते हैं, ओके। जैसे ही ऐप खोलेंगे आपका नंबर मांगेगा, जैसे ही ऐप खुलेगा तो आपका नंबर मांगेगा, नंबर डाल करके आप सिंपली यहाँ पे एग्री करिए। उसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक करिए। ओटीपी डालने के बाद आप सिंपली टिक पे क्लिक करिए, वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करिए तो यहाँ पे आपका जो है ये वेरीफाई कर लेगा। उसके बाद आप यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करिए। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपसे कह रहा है फिनिश योर प्रोफाइल, तो आप यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम डाल दीजिए और यहाँ पे ईमेल आईडी डाल दीजिएगा। उसके बाद आप कंटिन्यू पे क्लिक करिएगा। कंटिन्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको परमिशंस ग्रांट करनी होंगी, तो आप सिंपली ग्रांट परमिशंस पे क्लिक करिए, ओके। और यहाँ पर इस टाइप का इंटरफेस आएगा, आप सिंपली बोट वियरेबल्स पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे इसको अलाउ कर दीजिएगा। इसको अलाउ करने के बाद आप बैक करिएगा, ओके। और बैक करने के बाद आपसे यहाँ पे जो जो परमिशंस पूछेगा आपको वो अलाउ करते जाना है, ओके। यहाँ पर जब आप परमिशंस अलाउ कर देंगे तो उसके बाद इस टाइप का इंटरफेस आएगा, आप सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करिए और यहाँ पे इस टाइप का इंटरफेस दिखाएगा, आप सिंपली सेटअप पे क्लिक करिए। और यहाँ पे आपको क्या करना है, क्योंकि ये स्टॉर्म कॉल है तो साइड में आपको एक स्टॉर्म का ऑप्शन दिखेगा, इस पे क्लिक करिएगा, स्टॉर्म कॉल पे क्लिक करिएगा तो ये इस टाइप से दिखाएगा। आप सेटअप पे क्लिक करिएगा, I agree पे क्लिक करिएगा, इनेबल ब्लूटूथ दिखाता है तो आप इस टाइप से इस पे क्लिक करिएगा तो आपकी जो है नियर बाई डिवाइसेस यहाँ पे फाइंड करेगा। ये देखिए यहाँ पे इसने इस वॉच को फाइंड करके दिखा दिया यहाँ पे। तो आपको क्या करना है, आपको इस पे क्लिक करना है, कनेक्ट पे क्लिक करना है।
अब जैसे ही कनेक्ट पे क्लिक करेंगे तो ये कनेक्टेड दिखा देगा और इधर भी आप देख सकते हैं यहाँ पे ये दिखाने लगा ब्लूटूथ कनेक्टिंग और ये यहाँ पे पेयर हो गई। बट अगर यहाँ पे क्लियर डाटा करने के बाद भी आपको जो है मतलब नहीं होता है, कुछ प्रॉब्लम आती है, तो आप सिंपली एक बार अपनी डिवाइस को मतलब फोन को रीबूट कर लीजिएगा, उसके बाद आपकी वो कनेक्ट हो जाएगी वॉच। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोज देखने के लिए।